हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम क्लास फिफ्थ के सब्जेक्ट सोशल स्टडीज़ के पीरियोडिक Assessment सेकंड को सॉल्व करेंगे। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को SUBSCRIBE कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। क्वेश्चन है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। यहाँ पर आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस दिए गए हैं जिसमें से आपको सही आंसर को सेलेक्ट करना है और राइट मार्क करना है। क्वेश्चन है from space our earth looks like, अंतरिक्ष से देखने पर हमारी पृथ्वी कैसी दिखाई देती है? Like red watermelon, like a blue ball, like a red ball या फिर लाइक अ ब्लू स्काई। तो किसकी तरह दिखाई देती है? Like a blue ball, it means नीली गेंद की तरह। तो आंसर है ऑप्शन नंबर बी। तो यहाँ पर राइट मार्क कर देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है earth is the planet of the solar system. Earth जो है हमारे सोलर सिस्टम का कौन सा प्लेनेट है? थर्ड, सेवेंथ, फिफ्थ या फिर एट्थ। तो कौन सा है? थर्ड प्लेनेट है। तो आंसर है ऑप्शन नंबर ए। अब है question number two, fill in the blanks. यहाँ पर सभी को ब्लैंक्स फिल करने हैं। Earth rotates on its axis from direction to direction. पृथ्वी जो है अपनी धुरी पर घूमती है, किस दिशा से किस दिशा में? वेस्ट डायरेक्शन से ईस्ट डायरेक्शन में। तो यहाँ पर लिखेंगे वेस्ट और यहाँ लिखेंगे ईस्ट। तो यहाँ पर है longitudinal lines become towards the pole. तो यहाँ पर आप करेक्शन कर लेंगे। यहाँ पर लिखेंगे latitudinal lines becomes towards the pole. जो लैटिट्यूडनल लाइंस होती हैं, जो अक्षांशीय रेखाएं होती हैं, वो स्मॉल हो जाती हैं पोल्स की तरफ। तो यहाँ लिखेंगे स्मॉल। नेक्स्ट है meridian is situated on zero degree longitude. कौन सी लाइन जो है वो जीरो डिग्री लॉन्गिट्यूड पर स्थित है? तो कौन सी है? प्राइम मेरिडियन। तो यहाँ लिखेंगे प्राइम। नेक्स्ट है the longest river in the world is. संसार की सबसे लंबी नदी जो है कौन सी है? तो अकॉर्डिंग टू योर बुक सबसे लंबी नदी है नाइल रिवर। तो यहाँ लिखेंगे नाइल रिवर। नेक्स्ट है the world's deepest cave is in. संसार की सबसे गहरी गुफा कहाँ पर है? तो कहाँ पर है, किस कंट्री में है? फ्रांस में है। तो यहाँ लिखेंगे फ्रांस। अब है question number three, match the following. यहाँ पर आपको मैचिंग करनी है। सहारा डेजर्ट, सहारा रेगिस्तान जो है वो कहाँ है? अफ्रीका में है। तो अफ्रीका वर्ड से मैच कर देंगे। Showing a region in detail, किसी भी क्षेत्र को डिटेल में विस्तार से दिखाते हैं किसमें? मैप में। तो यहाँ पर मैप वर्ड के साथ मैच करेंगे। नेक्स्ट है मिथुन। तो मिथुन जो एनिमल है कहाँ पाया जाता है? नॉर्थ अमेरिका में। तो इसके साथ मैच करेंगे। नेक्स्ट है फ्लोटिंग कॉन्टिनेंट, तैरता हुआ महाद्वीप जो है वो कहाँ पर है? तो तैरता हुआ महाद्वीप है अंटार्कटिका। तो इसके साथ मैच करेंगे। नेक्स्ट है लॉन्गेस्ट माउंटेन रेंज, सबसे लंबी पर्वत श्रृंखलाएं कौन सी है? तो सबसे पर, लंबी पर्वत श्रृंखला जो है वो कहाँ है? साउथ अमेरिका में। तो यहाँ पर इसके साथ मैच कर देंगे। अब है question number four, Tick right the correct statement and cross the wrong statement. यहाँ पर राइट जो है सही स्टेटमेंट के लिए लगाना है और क्रॉस का निशान गलत के लिए लगाना है। फर्स्ट है equator is an imaginary line that divides earth into two equal parts. Equator जो है एक काल्पनिक रेखा है जो कि पृथ्वी को दो बराबर भागों में बांटती है, तो बिल्कुल सही है, यहाँ पर राइट मार्क करेंगे। नेक्स्ट है earth is not tilted on its axis. पृथ्वी जो है अपनी धुरी की तरफ झुकी हुई नहीं है, तो ये गलत है। पृथ्वी जो है अपनी धुरी की तरफ झुकी हुई होती है, तो यहाँ पर क्रॉस करेंगे। नेक्स्ट है world's largest river is Amazon. संसार की सबसे बड़ी नदी जो है, सबसे लंबी नदी अमेजन है, तो ये गलत है। कौन सी है? नील नदी है। नेक्स्ट है a globe is a model of earth. Globe जो है पृथ्वी का एक मॉडल है, तो ये बिल्कुल सही है, यहाँ पर राइट मार्क करेंगे। अब यहाँ पर क्वेश्चन है, answer the following questions. Which movement of earth cause season. पृथ्वी के किस गति के कारण मौसम बनते हैं? तो आंसर है the seasons are caused by the revolution of earth. पृथ्वी के रेवोल्यूशन के कारण सीजन बनते हैं। रेवोल्यूशन मीन्स पृथ्वी का सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगाने को रेवोल्यूशन बोलते हैं। नेक्स्ट है name the highest mountain peak in the world. संसार की सबसे हाईएस्ट यानी कि ऊंची माउंटेन पीक पर्वत चोटी का नाम लिखिए, तो सबसे ऊंची माउंटेन पीक है Everest. Everest is the highest mountain peak in the world. संसार में सबसे ऊंची पीक जो है वो एवरेस्ट है। नेक्स्ट है name any one important resource that we get from the oceans. यहाँ पर किसी भी एक महत्वपूर्ण रिसोर्स संसाधन का नाम लिखना है जो कि हमें महासागरों से मिलते हैं। तो आंसर है सॉल्ट, पेट्रोलियम एटसेट्रा। तो आप किसी भी एक रिसोर्स का यहाँ पर नाम लिखेंगे। तो इसी के साथ आपकी असेसमेंट शीट कंप्लीट होती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट असेसमेंट शीट के साथ। If you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.